के साथ Virendra Singh जी हमारे साथ डिबेट में आ गए हैं। भाई वीरेंद्र जी, राजभर जी का रास्ता तो हो गया बंद, बीएसपी वाला, और बीजेपी में भी त्रिपाठी जी जिस तरह की भाषा आज बोल रहे हैं, अब मुझे डाउट हो गया, बल्कि कंफर्म हो गया है कि फिलहाल दोस्ती की कोई गुंजाइश है नहीं, और विपक्ष में एकता भी नहीं है, फूट बहुत पड़ी हुई है, सब अलग-अलग रास्ता पकड़े हैं। तो अब ये बताओ कि आगे होगा क्या?
ये अगर राजभर को पार्टी में अपने नहीं लेना था अपने साथ बीजेपी को, तो ये मुख्यमंत्री आवास पे राष्ट्रपति के डिनर में खाली खाना खाने के लिए बुलाए थे, उनको धोखा देने के लिए। ब्रजेश जी, दो लोगों ने कहा कि अंगूर खट्टे हैं, दोनों लोमड़ियां थी, एक असंतुष्ट थी और एक अति ज्यादा संतुष्ट थी।
हम्म।
तो ये वही हाल हो गया कि ना इधर के रहे ना उधर के। हम छोटी पार्टियों की अपनी मजबूरियां हैं। आपने वाई कैटेगरी की सुरक्षा दे दी और हो सकता है कि बंगला भी उनको आने वाले दिनों में कोई बड़ा मिल जाए, लेकिन इतने से काम नहीं चलेगा। उसके लिए पार्टी के लिए फंड चाहिए, चुनाव लड़ने के लिए पैसा चाहिए, और लोग टिकट मांगने आते हैं तब भी तो छोटी पार्टियां टिकट देती हैं। बड़ी पार्टियों में भी वही सब होता है, वहाँ उसका नाम शुक्राना है, नजराना है, यहाँ पर वसूली है, कुड़ू कमीन है, तमाम एजेंट हैं, तमाम सारी बातें कही जाती हैं। तो सबका अलग-अलग खाली बस नामकरण है, जिसकी जितनी हैसियत। ओम प्रकाश राजभर ने यह सोचा रहा होगा कि कुछ माहौल बना है, चुनाव में सरकार, चुनाव लड़ा गया, सरकार बनी नहीं, तो वो तो अलग होने था। देखिए, अखिलेश के गठबंधन से बहुत सारे लोग गए, वो चुनाव पूर्व का गठबंधन था, सरकार सत्ता के लिए था। अब ओम प्रकाश राजभर क्या खाली वोट देके ठगे गए, खाली सिक्योरिटी के लिए वोट दिए, बंगला के लिए वोट दिए, या कुछ और आगे है, कुछ माल मत्ता की भी व्यवस्था होगी?
हम्म।
ऐसा नहीं है खाली अब अभी तो शुरुआत हुई है, अभी चार महीना तो उत्तर प्रदेश में सरकार बने हुआ, अभी राजभर का कोई कच्चा सौदा करके आए हैं, कुछ ना कुछ मिलेगा। आज ये जरूर है कि भाई इन्होंने कहा गया को टिकट बेचते हैं, झाड़ फूक कराएं, ये करे वो करे। आज अखिलेश जी ने बोला उनके खिलाफ, वो रास्ता तो देखिए उनको अलग करना था, लेकिन जब व्यक्तिगत हमले होंगे तो स्वाभाविक है कि समाजवादी पार्टी की ओर से भी जवाब आएगा।
मोदी की सरकार है, योगी की सरकार है, राजभर ने उनके खिलाफ भी बहुत बोला। आज सारे गम घोट के पी के बीजेपी ने उनको कहा भाई राष्ट्रपति चुनाव में आओ, खाना खाओ, वोट तो मिल ही जाएगा। जिस मुख्तार अंसारी पे बुलडोजर चल रहा है धड़ाधड़, वो राजभर की पार्टी के विधायक और उनका लड़का अगर वोट दे तो स्वीकार। तो ये तो व्यवस्था सब गर्ज का सौदा हो गया कि अभी जरूरत है, अभी मट्टी और कीचड़ लपेटना भी कबूल है। तो ये बात जो है
तो आप इस हक में हैं कि बीजेपी ले ले इनको?
भाई, जब सरकार से सुविधा ले रहे हो तो फिर अब शर्माना क्या बचा? जब सुरक्षा मिल रही है, स्कॉट चल रही है, बंगला भी हो सकता मिल जाए, तो काहे ये गुड़ खाओ और कहो भाई हम गुलगुला नहीं खाते, सब लोग देख लेंगे छाना जा रहा है कढ़ाई में।
हम्म।
तो ये तो कोई बात नहीं है सियासत में जो कदम। अच्छा, एक बात जो आप बार बार कह रहे थे कि राजभर के सामने एक बहुत बड़ा संकट है, संजय निषाद का परिवार लेटे लेटे सब पा गया, लड़का विधायक,
हम्म। अरे लेटे लेटे नहीं, मेहनत किए होंगे, ऐसा नहीं है।
मतलब मुफ्त में कह लीजिए कि बैठे आराम से खाता रहा सोफा पे, लेटा रहा, आ गई थाली सज के, सांसद हो गया, विधायक हो गया, मंत्री मिल गया, एमएलसी मिल गया। राजभर इतनी मेहनत की, उनसे बड़ी पार्टी थी, चार विधायक थे, फिर छह बनाया, लेकिन उस मुकाम तक नहीं पहुंच पाए। तो अगर छोटे दलों में देखिए तो राजभर तो सबसे पीछे हैं। एक बार तो मंत्री पद मिला था लेकिन वो चला गया, नहीं तो अनुप्रिया पटेल भी फायदे में है, आज संजय निषाद तो बहुत ही ज्यादा फायदे में है।
हम्म।
तो ये तो राजभर को कचोटता होगा ना, लड़के बच्चे भी डांटते होंगे कि तुमने पापा गलत फैसला कर लिया राष्ट्रीय अध्यक्ष जी।
अब ना मानते होंगे तो आपकी बात सुन के आप गरीब बुरा भला बुरा कहेंगे, भड़का रहे हो आप उनको सब।
अच्छा, तो अब बची, अब बचा मायावती का मामला। मायावती ने कहा भाई अब जो कुछ बचा खुचा माल है बीजेपी पहले उठा ले गई, ये राजभर डोरा डाल रहे हैं, ये क्या चाहते हैं, ये भी कुछ जो कुछ बचा खुचा है वो भी खींच ले जाएंगे क्या? तो राजभर से वो पहले ही, आकाश आनंद आज तक कभी किसी स्टेटमेंट नहीं आया उनका, ये पहली बार वो बोले राजभर के मामले पर।
हम्म।
तो राजभर के दरवाजा वहां भी बंद हो गया। तो अभी खुलेगा दरवाजा, लोकसभा चुनाव आएगा तो।
जी वीरेंद्र जी कंक्लूड करेंगे।
लेकिन एक चीज ये तय है,
जी।
धोखा जो है वो कभी मरता नहीं है। अगर आज आपने किसी को दिया है तो कल आपको भी पलट के मिलेगा। ये धोखे की सत्यता फितरत है, ये उसका चरित्र है। सियासत में भी ये बातें लागू होती हैं, लेकिन चूंकि भाई सियासत में इज्जत शर्म पानी के कोनो मतलब तो है नहीं, तो इसलिए फिर वैसे चले जाते हैं।
वो मेरा वहम था कि वो हम सफ़र है हमारा, वह चलते तो साथ हमारे थे पर किसी और की तलाश में। तो ये जो व्यवस्था है ये जिंदगी में हर बार एक चुनाव एक परीक्षा लेकर आता है।
जी,
सबकी स्थितियां अलग होती है, कुछ लोग पास हो जाते हैं, कुछ लोग फेल हो जाते हैं, कुछ लोग साथ छोड़कर चले जाते हैं। चुनाव बीत गया, अखिलेश यादव के साथ भी वही हो रहा है। लेकिन अगर पिलकवा गमछा वाले चाचा का दांव ये उल्टा पड़ गया तो फिर ये दुकानों बंद होने की नौबत आ जाएगी, क्योंकि बीजेपी ने अगर भाव नहीं दिया तो फिर जाएंगे कहाँ, बचा नहीं कुछ। ये राकेश त्रिपाठी जी को उनको मनाना चाहिए, उनको अपने साथ रखना चाहिए, उनके अभी उनका भविष्य है। बीजेपी देखिए कैसे इस्तेमाल करती है। बहरहाल एक साहित्यकार ने लिखा है कि दिलों में खोट है, जुबा से प्यार करते हैं, और बहुत से लोग दुनिया में यही व्यापार करते हैं।
जी,
अंगूर मीठे हो गए, आम खट्टे रह गए, और सच्चे आशिक मर गए और उल्लू के पट्टे रह गए।
बहुत शुक्रिया आपका वीरेंद्र जी, बहुत बहुत धन्यवाद। बहनों भाइयों, आज की परिचय।